एंड लीडरशिप का जो हमारा सब्जेक्ट है उसमें जो टॉपिक आज हम पढ़ने जा रहे हैं वो टॉपिक है हमारा ECCE, ECCE। उम्मीद करता हूं सभी साथी लाइव हमारे इस वक्त जितने आ चुके हैं सभी ने अपनी कॉपी पेन रेडी कर लिया होगा नोट्स बनाने के लिए। श्रवणी पांडे गुड इवनिंग, कैसे हैं? Tehseen good evening, Padma Sana hello, Maulik good evening, Arshi Firdaus good evening, Manisha Agarwal good evening, Vaishali good evening, Reena Arya good evening, Aarti good evening. तो हमारे जितने भी साथी इस वक्त लाइव बने हुए हैं साथियों, एक बार कमेंट करके अपनी उपस्थिति दर्ज जरूर करवाएं। प्रीति श्रीवास्तव, आयशा गोमरा, नीतू त्यागी, मोनी कन्नौजिया, नैन्सी डबास, यशपाल सिंह यादव, निशा, पूजा, प्रिया। चलिए सभी को नमस्कार, हाय हेलो। क्लास की शुरुआत करते हैं। साथियों, ECCE आप सभी को पता है, इसका जिक्र हमारी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में काफी देखा गया है। और ECCE का जो टॉपिक है वो आपके सिलेबस का हिस्सा क्यों है, आपके सिलेबस में क्यों दिया गया है, वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूं। क्या आप लोग अर्ली चाइल्डहुड केयर एजुकेशन के लिए वहां केंद्रीय विद्यालय में जा रहे हैं? नहीं, आप लोग वहां पर ECCE के लिए नहीं जा रहे हैं। तो KVS के सिलेबस में ये पूछा क्यों गया है? आप तो PRT बनेंगे, TGT बनेंगे और PGT बनेंगे। ये आप लोगों से इसलिए पूछा गया क्योंकि केंद्रीय विद्यालय संगठन ने भी ECCE को लेकर के अपना एक पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया है और जो हमारी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 है उसमें काफी जिक्र किया गया है early childhood care and education का। तो जो हमारा ECCE का टॉपिक है इसे मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है। हम चाहते तो इसे एक घंटे की जो हमारी क्लास होती है उसमें भी पूरा कर सकते थे, लेकिन मैंने इसको दो भागों में बांट दिया। आराम से अच्छे से समझेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं करेंगे। छोटा टॉपिक है, बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है। तो आज हम इसका पार्ट 1 करने जा रहे हैं। जो पॉइंट इसके मैं नहीं करवाऊंगा वो कल नेक्स्ट क्लास इसकी पार्ट 2 की होनी है। ऑलराइट, तो आप लोग जल्दी से मुझे कमेंट करके सबसे पहले यह बताइए कि ECCE की फुल फॉर्म क्या होती है। आपके पेपर में आपसे पूछा जा सकता है। चलिए कमेंट करेंगे जल्दी से, what is the full form of ECCE। सबकी ओर से कमेंट आना चाहिए, जवाब सबकी ओर से आने चाहिए। बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है, बहुत आसान टॉपिक है, मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है।
आप लोगों को ये लगेगा कि सर जो आप बात कर रहे हैं ना, कहीं ना कहीं ये तो हमने अपने घर में होते हुए देखा है। आप में से जो माँ बाप बन चुके हैं, जिनके अभी छोटे बच्चे हैं, वो तो मुझसे ज्यादा कहीं जानते होंगे। वो ये भी कह देंगे कि अजय सर आपने तो किताबों में पढ़ा है इसके बारे में, हमने तो एक्चुअल में बच्चों को देखा है कैसी वो हरकतें करते हैं। तो जो माँ है वो बहुत अच्छे से इस लेवल पर बच्चों को जानती है और समझती है। आपके पेपर में वो आपको ऑप्शन जो इसके देगा ECCE की फुल फॉर्म के ABCD, तो ए ऑप्शन आपको वो यही देगा अर्ली चाइल्डहुड केयर एजुकेशन, लेकिन आप लोग गलती करके आएंगे कि आप ऑप्शन नंबर ए को सही समझेंगे और जबकि सही होगा early childhood care and education, बाल्यावस्था की देखभाल और शिक्षा। तो जो हमारा ECCE है, आपके पेपर में आपसे पूछा जा सकता है कि इसमें इंपॉर्टेंट टर्म कितनी है। इसके अंदर बेटा 3 इंपॉर्टेंट टर्म है। सबसे पहले इसके अंदर इंपॉर्टेंट टर्म है बाल्यावस्था, उसके बाद में इसमें इंपॉर्टेंट है कि देखभाल, और उसके बाद में इंपॉर्टेंट टर्म हमारी निकल कर के आती है शिक्षा, है ना, अर्ली चाइल्डहुड, उसके बाद में केयर और फिर एजुकेशन। बस आप लोगों को इन सब बातों को समझना है। देखिए, जब कभी किसी भी बालक का जन्म होता है, जब कभी किसी भी बालक का जन्म होता है, तो साथियों जन्म से लेकर के 2 वर्ष तक का जो समय है वो मैंने आपने हम सभी ने कहा कि शैशवावस्था होता है। हम लोगों ने ऐसा ही कहा है, जिसे कि हम इंग्लिश में इनफेंसी कहते हैं। और उसके बाद में हम सभी ने कहा कि देखिए 2 वर्ष से लेकर के जो 6 वर्ष का समय हमारा होता है उसे हम मेरे प्यारे साथियों पूर्व बाल्यावस्था, अर्ली चाइल्डहुड कहते हैं। ऐसा ही मैंने आप लोगों को पढ़ाया था, लेकिन अब आप मेरी बात को बहुत गौर से, बहुत ध्यान से सुनिएगा। जो हमारा ये कॉन्सेप्ट आता है ना ECCE का, बेटा इस हमारे ECCE के कॉन्सेप्ट में हम लोग जन्म से लेकर के 6 वर्ष तक का जिक्र करते हैं। आपके पेपर में आपसे पूछा जा सकता है इसमें आप कहां से लेके कहां तक का जिक्र करते हैं, तो आप हमेशा याद रखेंगे इसमें बर्थ टू 6 इयर्स तक का हम लोग जिक्र करते हैं। क्लियर है? इसमें जन्म से लेके 2 वर्ष और 2 वर्ष से लेके 6 वर्ष ये इंक्लूड रहता है। इन दोनों को मिला करके ये हमारा कॉन्सेप्ट बनाया गया है। आप यहां पर child development की जो स्टेजेस हैं उनको याद ना रखें, ठीक है। आप लोग इन दोनों को यहां पर याद ना रखें, आप सीधा सीधा यहां पर जन्म से 6 वर्ष का जो कॉन्सेप्ट है उसको याद रखेंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि जो बाल्यावस्था नहीं, पूर्व बाल्यावस्था, प्रारंभिक बाल्यावस्था हमारी होती है, उस समय पर जो यहां पर फोकस किया जा रहा है वो किस चीज पर किया जा रहा है। ECCE का कॉन्सेप्ट इसलिए बनाया गया क्योंकि ये कहा गया कि जब बालक जन्म से लेके 6 वर्ष के बीच में होते हैं, उस समय पर उन बालकों की जो केयर है वो किस तरीके से हो और उन बालकों की शिक्षा किस तरीके से हो, इस पर भी हमें ध्यान और जोर देने की आवश्यकता रहती है। मैं आप सभी इस बात को बहुत बढ़िया से जानते हैं। जब हम लोग देखते हैं कि जब हम लोग छोटे थे उस समय पर रटवाया जाता था हम लोगों को, है ना, स्कूल में जाने से पहले बहुत सारी चीजों को, ताकि जब हम स्कूल में पहुंचे तो कुछ ना कुछ बातें हमें आती हों। जब हमारे माता पिता थे उनके समय पर तो जो ये जन्म से लेके 6 वर्ष तक का समय होता है, इस वक्त शिक्षा के नाम पे कुछ भी नहीं होता था। आप लोगों ने कई बार हमारे माता पिता को कहते हुए सुना होगा, मेरे ताऊ जी, मेरे दादाजी जो है वो तो अक्सर कहते थे ये बात, आज भी कहते हैं कि हम लोग तो 5-6 साल तक तो सही से कपड़े तक भी नहीं पहनते थे, यूं ही गलियों में कूदते फुदकते घुमा करते थे। आप लोगों ने भी सुनी होंगी ये सब बातें, सुनी है कि पहले तो हम लोग कहाँ किस स्कूल के अंदर कौन सा प्ले स्कूल होता था, कौन सी आंगनवाड़ियां होती थी, कुछ नहीं होता था पहले तो। हम तो यूं ही कूदते फुदकते, हम लोग तो यूं ही खेलते, कुछ भी खाते पीते हुए बड़े हो गए। पहले कौन इतना ध्यान रखता था। आजकल की जो है ना पेरेंट्स हैं, माता पिता हैं, वो चिल्लाते हैं, कहते हैं मुझे तो बच्चे के लिए ये भी लेकर के आना है, वो भी लेकर के आना है, ये खिला दो, ये पिला दो, इस बच्चे के लिए ऐसी शिक्षा की व्यवस्था कर दो, है ना। ये हमारे माता पिता, हमारे दादा दादी कहते हैं, ओ हमारे समय पर तो ऐसा कुछ नहीं था, ओ पहले कौन इतना ध्यान रखता था, है ना।
इस प्रकार की बातें वो लोग कहते हैं। तो उनकी बातों से ही हमें ये एहसास हो जाता है कि कोई भी जो बालक है उसको पहले के समय पर शिक्षा अच्छे से नहीं मिलती थी, और जो देखभाल की हम लोग बात करते हैं तो वो देखभाल भी उतने अच्छे से नहीं रखी जाती थी। बड़े परिवार होते थे, बच्चे यूं ही पैदा होने के बाद में कभी किसी ने रख लिया, कभी किसी ने रख लिया, है ना, खिला दिया पिला दिया, यूं ही मौज मस्ती के साथ ही रोते हुए, खेलते हंसते मुस्कुराते हुए बड़े हो जाया करते थे। लेकिन अब व्यवस्था वैसी नहीं रही है, अब समय काल वो नहीं रहा है। अब वैश्विक स्तर पर भी और हमारे देश भारत में भी इसको लेकर के बहुत सारे अलग अलग अभियान चलाए जा रहे हैं। इसे लेकर के हर एक हमारी जो शिक्षा को लेकर के नीतियां बन रही हैं उनके अंदर भी खासा फोकस किया गया है। तो मैं आप सभी इस बात को बहुत बढ़िया से जानते हैं कि जो अर्ली चाइल्डहुड का पीरियड रहता है, जिसे हम लोग जन्म से लेके 6 वर्ष तक मानते हैं, इस वर्ष बच्चे का ओवरऑल जो डेवलपमेंट होता है उसकी हम नींव रख रहे होते हैं। आप मानते हो इस बात को? तो मेरे प्यारे साथियों, बच्चे का ओवरऑल जो हम लोगों को डेवलपमेंट करना है, वो डेवलपमेंट चाहे हम बच्चे का फिजिकल करने की बात करें, कॉग्निटिव करने की बात करें, चाहे हम बच्चे का सोशियो इमोशनल या हम बच्चे का लैंग्वेज डेवलपमेंट कर रहे हों, उसके लिए ये काल जो है बेटा फाउंडेशन टाइम होता है। ये काल जो होता है वो बच्चे के लिए नींव का समय होता है, और यहां पर बच्चे को जो देखभाल है वो बहुत अच्छे से उसकी होनी चाहिए, और इसके साथ साथ उस बच्चे को एजुकेशन भी यहां पर बहुत बढ़िया से दी जानी चाहिए। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं कि यही वो जो समय है जन्म से लेके 6 वर्ष तक का, यहां पर भी बच्चे को शिक्षित करने के पीछे का उद्देश्य क्या होता है। मैंने आपने हम सभी ने ये तो बहुत सुना है, कई बार तो मैं आप लोगों को बताऊं, दादा दादी जो थे मेरे, वो ये भी कहा करते थे, अरे पूरी उम्र बस्ता टांगे, बस्ता मतलब जो बैग बच्चा अपने कंधों पे टांग के स्कूल में जाता है। मेरे दादा दादी कई बार ये तक कहते थे, अरे क्यों बच्चों को, छोटे छोटे जब हम बच्चे थे, कि बार बार पढ़ने के लिए कह रहे हो, ठीक है, पूरी उम्र इसी बस्ते को टांग कर घूमना है, अभी तो इनको आजाद घूमने दो, है ना। लेकिन आज के समय पर तो बच्चे को पैदा होते ही शिक्षा देने की शुरुआत हो गई है। लेकिन शिक्षा का मतलब यहां पर यह कतई नहीं है कि उसको बहुत कुछ आप लोगों को रटवाना है, नहीं, खेल खेल में सिखाना है। तो यहां पर हम लोग बच्चे की फाउंडेशन को स्ट्रोंग कर सकें। आने वाला जो उसका जीवन है, आने वाला जो उसका जीवन है, जो ये दुनिया है, उसके साथ में जब वो मेरे प्यारे साथियों निकलेगा, आगे बढ़ेगा, तो वो बच्चा अपने बेस को स्ट्रोंग कर ले। बच्चे के अंदर कॉन्फिडेंस की कमी ना हो, बच्चा मोटिवेट हो, बच्चा जो है वो सुपर एक्टिव हो।
इसलिए इन सब चीजों की आवश्यकता रहती है। जो हम लोग बच्चे के पालन पोषण में गलती कर देते हैं वो गलतियां हम ना करें, इसलिए इसकी आवश्यकता है, इसलिए इसकी जरूरत है। The ECCE comprises of 3 key terms. आपके पेपर में पूछी जा सकती है, अभी मैंने बताया था कि ECCE के अंदर 3 की टर्म कौन सी होती हैं। तो बेटा early childhood care and education, आप लोगों को याद रखना है, जन्म से 6 वर्ष तक का इसमें समय होता है। और एक और बड़ी बात, नेशनल पॉलिसी ऑन ECCE कब बनी थी, आपके पेपर में आपसे अगर पूछा जाए तो आप सभी बता दीजिएगा। नेशनल पॉलिसी ऑन ECCE 2013। अभी तो आप लोगों को, मुझे, हम सभी को याद है NEP 2020, लेकिन इसके अलावे हम लोगों को नेशनल पॉलिसी ऑन ECCE 2013 को भी याद रखना होगा। अब आपके मन में एक बात आएगी, क्या अजय सर हमें ये पढ़नी चाहिए? नहीं, आप लोगों को ये पढ़ने की जरूरत नहीं है। क्यों नहीं पढ़नी है? क्यों? क्योंकि आप लोग PRT, TGT, PGT का पेपर देने जा रहे हैं, आप लोग जो है ECCE के टीचर नहीं बन रहे हैं। क्लियर है? तो आपके पेपर में इससे रिलेटेड बेसिक बातें पूछी जाएंगी, क्योंकि NEP 20 में इसका जिक्र हुआ है और KVS ने भी ECCE को लेकर के बाल वाटिका का कॉन्सेप्ट शुरू किया है, तो इसकी बेसिक बातें आपको पता होनी चाहिए, बस इतना ही। अब हम लोग जो हैं वो 3 हिस्सों में बांटते हैं ECCE को, ये आप लोगों को याद रखना है। और वो 3 स्टेज ECCE की हम लोगों ने जो बनाई है वो क्या बनाई है? वो हमने बनाई कंसेप्शन टू बर्थ। यह हम लोगों ने बनाया कि सबसे पहला जो है वो तो होगा गर्भधान से लेके जन्म लेने तक का समय। उसके बाद में हम लोगों ने कहा कि बर्थ टू 3 इयर्स, कि भाई जन्म से लेके 3 वर्ष तक का समय। और उसके बाद हम लोगों ने कहा कि 3 वर्ष से लेकर के 6 वर्ष तक का समय यहां पर रहता है। अब देखो, जब बच्चा कंसेप्शन टू बर्थ होता है तो आप सभी को पता है इस वक्त बच्चा जहां पर होता है मेरे प्यारे साथियों वो होता है वुम्ब। बच्चा यहाँ वुम्ब में होता है, बच्चा यहाँ पर गर्भ में होता है। आप सभी ने देखा होगा, आप जिस भी गांव, मोहल्ले, शहर आदि से आते हैं कि हर एक जगह पर हमारे देश के अंदर आंगनबाड़ी है, डिस्पेंसरी है गवर्नमेंट की ओर से जो खोली गई है। वहां पर समय समय पर मां की देखभाल होती है, मां को बताया जाता है, अवेयर किया जाता है, है ना। 9 महीने तक का जो समयकाल रहता है उस दौरान बच्चे में किस प्रकार से कैसे कैसे चेंजेस आएंगे उन सब के बारे में। क्लियर है? तो इस पर आप लोगों से कोई बहुत ज्यादा खास नहीं पूछेगा। शुरुआत होगी इस बी वाले पॉइंट से, जहां से जन्म से लेके 6 वर्ष तक के पॉइंट हमारे सामने आते हैं।
तो साथियों बर्थ टू 3 ईयर का जो टाइम होता है, यहां पर बच्चा अपना समय कहां बिताता है? आप सभी को मालूम है, यहां पर बच्चे ने अपना समय बिताया होता है फैमिली, परिवार के बीच में। और 3 to 6 year का जो समय रहता है, यहां पर बच्चा जो है वो जाना शुरू करता है प्री स्कूल में। अब आप मेरी बात पर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। जब आप लोगों को यह कहा जाए कि जन्म से लेके 3 वर्ष तक का जो समय है, ये समय बच्चे ने अपने परिवार के बीच में बिताया है, तो यहां पर बच्चे को कौन सी शिक्षा मिली है? आपके पेपर में आपसे यह पूछा जा सकता है कि जो ECCE वाली एजुकेशन होती है ये फॉर्मल होती है या फिर इनफॉर्मल होती है? तो आप लोग जवाब देंगे कि यह इनफॉर्मल प्लस फॉर्मल दोनों होती हैं। लेकिन अब आपके मन में बात आएंगी कि सर हम लोगों से प्रश्न तो बहुत सारे किए जा सकते हैं, है ना, अगर हमारे ऑप्शन में ये दोनों ना हो तब हम क्या करेंगे? तब आप लोगों को ऑप्शन में अगर फॉर्मल मिला है तो आप फॉर्मल पे टिक कर देना। क्लियर है? चलिए, अब जन्म से लेके 3 वर्ष तक का समय बच्चे ने परिवार में बिताया और परिवार में जो शिक्षा मिली उसे हम लोगों ने कहा इनफॉर्मल। और बेटा जो ये 3 to 6 year का समय है ये प्री स्कूल, और इस प्री स्कूल में जो शिक्षा, जो एजुकेशन मिली है उसे हम लोगों ने कहा फॉर्मल, औपचारिक शिक्षा। याद रखेंगे आप इस बात को कंप्लीटली। अब आप ध्यान से मेरी बात को सुनिए और ये बताइए जल्दी से मुझे कमेंट करते हुए कि हमें हमारा पहला टीचर मिला कहां पर है। हमारा पहला टीचर, फर्स्ट टीचर हम लोगों को यहीं परिवार में मिलता है, मां के रूप में। अगली बात, बेसिक सी बातें हैं इस कॉन्सेप्ट के अंदर, कोई बहुत बड़ा बहुत गहराई वाला कुछ ऐसा नहीं इस टॉपिक के अंदर, बड़ी आसान सी चीजें हैं। और 3 वर्ष से लेकर 6 वर्ष तक का समय मैंने कहा कि बेटा प्री स्कूल, प्री का मतलब क्या होता है? प्री का मतलब होता है पहले, है ना। प्री का मतलब क्या होता है? पहले। और स्कूल यानी कि विद्यालय। तो अगर मैं ये कहूं प्री स्कूल का मतलब है विद्यालय से पहले, तो ये बात सही होगी कि गलत होगी? एकदम सही होगी। तो विद्यालय की शुरुआत हम कहां से मानते हैं? विद्यालय की शुरुआत हम मानते हैं जब बच्चा पहली कक्षा में पढ़ रहा होगा। तो बच्चे को विद्यालय से पहले जो शिक्षा दी जा रही है 3 वर्ष से 6 वर्ष, वो शिक्षा क्यों दी जा रही है? क्योंकि उसको विद्यालय में जाने के लिए तैयार किया जा सके। क्लियर हो गई बातें? चलिए तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट पर अब हम लोग आते हैं।
आगे अब हम जब लोग बढ़ेंगे तो फिर हमारे सामने बात आती है निकल करके कि ये तो आप लोगों को जो मैंने इंग्लिश में यहाँ पर लिखा हुआ था वो हिंदी में आपकी स्क्रीन पर लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्कूल में आप सभी गए हो, पक्का गए हो, याद है? चलिए तो स्कूल की शुरुआत हमेशा आप लोग याद रखेंगे, हम लोग जहां से मानते हैं वो मानते हैं हम लोग फर्स्ट क्लास से। फर्स्ट क्लास से पहले हमारा स्कूल नहीं होता है। फर्स्ट क्लास से पहले जो हमारा है वो प्री स्कूल होता है। तो जब भी आपके सामने मैं स्कूल शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं, आप तुरंत ये अपने माइंड में लेकर के आइएगा कि फर्स्ट क्लास और उसके बाद की बात यहां पर हो रही है। आप सभी को पता है हमारे देश के अंदर नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 आई, NEP 2020। और बेटा इस NEP 2020 में यह कहा गया कि हमें बच्चों को अब जो पढ़ाना है वो एक नए फॉर्मेट में पढ़ाना होगा। और इसने अपने जो नए फॉर्मेट बताए हैं वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। और इसके अंदर एक कॉन्सेप्ट हम लोगों को देखने को मिला जिसे कि हम लोगों ने बाल वाटिका के नाम से सुना है। और बाल वाटिका का कॉन्सेप्ट होता क्या है देखेंगे। बाल वाटिका एक ऐसा कार्यक्रम है जिसमें प्राइमरी क्लास से पहले, आप लोगों के सामने ध्यान से लिखा हुआ है, ध्यान दीजिएगा बेटा, प्राइमरी क्लास से पहले, और प्राइमरी क्लासेस आप लोगों की जो रहती हैं हम सबों को मालूम है कि वह पहली कक्षा से लेकर के पांचवी कक्षा तक होती हैं। बच्चों को एक नया, है ना, बच्चों को एक साल तक प्रारंभिक मस्तिष्क तथा bal vikas हेतु नींव रखने का कार्य किया जाता है। क्लियर है? प्राइमरी क्लास से पहले बच्चों को एक साल तक प्रारंभिक मस्तिष्क तथा bal vikas हेतु नींव रखने का कार्य किया जाता है, जिसमें तरह तरह के खेल को खेलकर पढ़ने, लिखने और संख्याओं को समझ की शिक्षा दी जाती है। आप लोग एक बात बताइए, अब यहां पर जो आप लोगों के सामने लिख दिया है एक साल तक, क्या ये एक साल सही लिखा है? नहीं जी, गलत लिखा है, क्योंकि बाल वाटिका का जो कॉन्सेप्ट है अब वो आप लोगों का 3 साल तक चलता है। बाल वाटिका कितनी है? 3 है। बाल वाटिका 1, बाल वाटिका 2 और बाल वाटिका 3। तो ये कितने साल तक दिया जाएगा बेटा? ये 3 साल तक दिया जाता है।
इस बात को आप सभी याद रखिएगा। चलिए तो, और इसमें आप लोगों ने सभी ने देखा खेल को खेलकर, यहां बच्चों को जो शिक्षा दी जा रही है वो कंप्लीटली प्ले मेथड के हिसाब से देनी है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर हम लोग आते हैं। तो आप सभी को पता है बहुत बढ़िया से, जो हमारी NEP 2020 आई उसमें यह कहा गया कि जो 10+2 का हमारा कॉन्सेप्ट था उसको अब हम लोगों को खत्म कर देना है। ये हमारा पहली से लेके 10वीं तक का, और फिर 2 वर्ष जो हमारे रहते थे वो 11वीं 12वीं के रहते थे। तो 10+2 के कॉन्सेप्ट को खत्म कर दिया गया और उसकी जगह कॉन्सेप्ट जो लेकर के आया गया उसे हम लोगों ने क्या कहा, उसे हम लोगों ने जो कहा मेरे प्यारे साथियों, फाउंडेशनल, प्रीपेरेटरी, मिडल और सेकेंडरी हम लोगों ने इसे कहा। आएंगे बेटा, आएंगे श्रवणी, आएंगे बेटा, सभी बातों पर आएंगे, थोड़ा सा पेशेंस रखो, थोड़ा सा पेशेंस रखो। और यहां पर ये हमारा कॉन्सेप्ट नया आया 5, 3, 3 और 4 का। 5 + 3 + 3 + 4 का कॉन्सेप्ट यहां पर आया। आप सभी देखेंगे आपकी स्क्रीन पर आपको नजर आ रहा होगा foundational level, preparatory level, middle level और सेकेंडरी लेवल। ध्यान से देखो, जो फाउंडेशनल लेवल है इसमें आप लोगों का क्या क्या आता है। इसके अंदर आपका प्री स्कूल आता है, लेकिन यह आप लोगों को समझ में तब आएगा जब उससे पहले मैं आपको ये एक्सप्लेन कर दूंगा। तो देखो, जब बच्चे 3 वर्ष से 4 वर्ष के हैं, फिर उसके बाद बच्चे 4 वर्ष से 5 वर्ष के हैं, और फिर बच्चे 5 वर्ष से 6 वर्ष के हैं, तो ये बच्चों की यहां पर 3 प्रकार की व्यवस्थाएं हो रही हैं। 3 वर्ष से लेकर के 6 वर्ष तक का ये समय है, 3 to 6। ये जो 3 to 6 है इसमें हम लोग देखते हैं कि किस तरीके से हमें क्या क्या दिया गया है। सबसे पहले आंगनबाड़ी, फिर प्री स्कूल और फिर बाल वाटिका। ठीक है, ये होगा आंगनबाड़ी। उसके बाद में हमें क्या दिया गया, प्री स्कूल। क्लियर है?
और ये हुआ बाल वाटिका। क्लियर है? तो बेटा जो हमारा 3 वर्ष से 6 वर्ष तक का है, आप लोगों को समझ में आ गया। अब इस तरफ आप आओ, यहां पर आप लोगों को देखना है 6 वर्ष से लेकर के 8 वर्ष तक का। यहां पर आप लोगों को देखना है 6 वर्ष से लेकर के 8 वर्ष तक का। जब बच्चा 6 वर्ष से 7 वर्ष का होगा और दूसरी ओर जब बच्चा 7 वर्ष से 8 वर्ष का होगा, तो इस तरीके से उसकी क्लासेस होंगी। 6 वर्ष से 7 वर्ष तक वो फर्स्ट क्लास में होगा और 7 वर्ष से 8 वर्ष तक वो सेकंड क्लास में होगा। और ये बच्चे का कंप्लीट क्या बन गया? दिव्यांशु चौधरी बेटा वो 3 साल का जो है बाल वाटिका का कॉन्सेप्ट अभी मैंने कहा, ये आपका केवीएस में बनाया गया है। केवीएस ने इसको पूरी को ही बाल वाटिका कह दिया है। बाल वाटिका 1 2 3 ये केवीएस ने कह दिया है कि हम लोग तो इस पूरे को बाल वाटिका बोल देंगे, लेकिन बाल वाटिका जो है वो हमारी एनईपी 2020 के अंदर 5 वर्ष से 6 वर्ष वाली जो क्लास है उसको कहा गया है। ऑल राइट, चीजें वही हैं, उनको घुमा फिरा करके अलग अलग जगह पर अलग अलग तरीके से माना जा रहा है। अलग अलग लोग अलग अलग जगह पर उनको अलग अलग नाम से मान रहे हैं। ठीक है, ये बात है। अब ये आप लोगों का 3 वर्ष से लेकर के 8 वर्ष तक कितने साल हो गए? ये आप लोगों के हो गए टोटल 5 ईयर, 5 वर्ष हो गए। और इन 5 वर्ष को ही आप लोगों का फाउंडेशन लेवल कहा गया है। इन 5 वर्षों को ही क्या कहा गया? Foundation level. यही आप लोगों को समझना था। ठीक है, समझ में आया, याद रहेगा। तो बेटा ये फाउंडेशन लेवल जो है इसके अंदर आप लोगों का प्री स्कूल आ गया पूरा का पूरा, और पहली और दूसरी कक्षा आप लोगों की इसके अंदर आ गई है। तो अब आप लोगों से प्रीपरेटरी के बारे में जब पूछेगा तो प्रीपरेटरी में 3 साल होंगे, 3 क्लास थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ, मिडल के अंदर 6th, 7th और 8th, secondary के अंदर 9th, 10th, 11th, 12th। और आप लोगों से जब ये पूछ लेगा कि प्राइमरी क्लास इनमें से कौन से कौन से लेवल पर होती है, तो प्राइमरी होती है फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ। बातें जो हैं वो आसान हैं, लेकिन उनको थोड़ा सा अलग अलग जगह पर, है ना, अलग अलग तरीके से प्रेजेंट किया जा रहा है, इसलिए हम लोगों को कॉम्प्लेक्स लग रहा है। अब आप ये देखेंगे जो ये फर्स्ट और सेकंड है, ये तो हो गया फाउंडेशन, और थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ ये क्या हो गया, प्रीपेरेटरी। क्लियर हुआ, समझ में आया? तो बेटा फाउंडेशन लेवल को और प्रीपरेटरी लेवल को दोनों को मिलाकर के प्राइमरी क्लासेस बनती हैं। All right. और फाउंडेशन लेवल में ही हमारा ECCE भी आता है। मेरे ख्याल से आप लोगों को जितनी भी कंफ्यूजन थी सब दूर हो गई। प्रियंका कुमारी बेटा वीडियो को एक बार देख लेना फिर से, क्योंकि यही पूरा एक्सप्लेन किया है जो आप पूछ रहे हो। मेरे बेटा जब से क्लास शुरू हुई है मैं उसी पॉइंट पे लगा हुआ था। तो फाउंडेशन लेवल जो है 5 साल का है, उसमें ECC भी आएगा और प्राइमरी क्लास भी आएंगी। मेरे ख्याल से जो ये पूरी की पूरी कंफ्यूजन बनी हुई थी वो बेटा दूर हो गई होंगी। चलो तो अब हम लोग आगे चलते हैं, और हमारा जो आज का कॉन्सेप्ट है यहां पर वो सिर्फ और सिर्फ ECCE का है। और कहा गया कि जो ECCE है वहां पर बच्चों को और उनके साथ साथ में उनके संबंध में जो भी व्यक्ति हैं सभी को बहुत बढ़िया से एजुकेट किया जाना है। चलिए तो अब हम लोग यहां पर बात कर रहे थे सभी प्यारे साथी कि जो हमारा ECCE है उसको हमने 3 भागों में बांटा है। तो जन्म से लेकर के जो 3 वर्ष तक का समय है, यहां पर बच्चा परिवार के बीच में रहता है, पक्की बात है। हाँ, तो बच्चा जब परिवार के बीच में रहता है जन्म से लेकर के 3 वर्ष तक, तो यहां पर आप लोगों ने देखा होगा कि गांव में जो बच्चों की देखभाल को लेकर के, मां की देखभाल को लेकर के केंद्र खुले होते हैं, वहां पर मां जो है अपने बच्चे को लेकर जाती हैं, या वो भी घर पे मां के पास आते हैं और मां को बताते हैं कैसे किस तरीके से बच्चों की देखभाल करनी होती है, कैसे बच्चों को इस समय पर कौन सी एक्टिविटी में आप इन्वॉल्व कर सकते हो। क्लियर है? ये इनफॉर्मली चलता है। और जब बच्चा 3 वर्ष से 6 वर्ष के बीच में हुआ तो यहां पर तो बच्चे की पूरी की पूरी एक शिक्षा व्यवस्था शुरू हो जाती है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट पर चलेंगे। ये तो पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट हमारा ECCE का कैसे चल रहा है, किस तरीके से चलता है, वो हम लोगों ने समझ लिया। अब आप सभी को जब ये PDF मिलेगी आज की क्लास की, तो ये सारे के सारे स्ट्रक्चर जो मैंने बताए हैं इनको समझ लेना है। बात आती है केंद्रीय विद्यालय की। आपके पेपर में जो प्रश्न पूछे जाएंगे वो यहां से पूछे जाएंगे इस तरीके से। बेटा क्वेश्चन में पूछेगा प्राइमरी क्लास, तो ऑप्शन में आपको फाउंडेशन और प्रिपरेटरी दोनों देगा, इसलिए मैंने बताया है, इसलिए क्लियर किया है ताकि कंफ्यूजन ना रहे। प्राइमरी के अंदर तो दोनों जाएंगे, फाउंडेशन भी जाएगा और प्रिपरेटरी भी जाएगा। और इस तरीके का क्वेश्चन सीटेट में आ भी चुका है, तो सीटेट के ऑनलाइन वाले जो पेपर हैं वो सारे कर लेना। अब केंद्रीय विद्यालय जो है हमारा, वहां पर बाल वाटिका का कॉन्सेप्ट शुरू किया गया। और केंद्रीय विद्यालय ने जो बाल वाटिका का कॉन्सेप्ट शुरू किया वो शुरू किया किस तरीके से? बाल वाटिका 1, बाल वाटिका 2 और बाल वाटिका 3। इसमें कहा गया क्या कुछ, आइए देखते हैं। तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि हमारे देश के अंदर जो नई शिक्षा नीति अभी आई, और इस शिक्षा नीति 2020 में जब आई तो हमारे शिक्षा के क्षेत्र में बहुत सारे बदलाव उसने कर दिए। और जो एडमिशन की बच्चों की एज होती थी ना, उसमें भी बदलाव कर दिए। और इसमें क्या कुछ कहा गया, आइए देखते हैं। कहा गया कि बच्चों को आप जब वो 3 साल के होंगे ना, तब से उनको पढ़ाना शुरू कर दोगे। और जो फर्स्ट क्लास बोथ ऑप्शन आया फिर साथ, देखो बेटा आप लोग तो बड़े कंफ्यूज हो गए हो छोटी सी बात को लेकर, मैं फिर से आप लोगों को जल्दी से बता देता हूं। मैंने यहां पर क्या बताया है, प्राइमरी क्लास होती है पहली से लेके 5वीं तक। फर्स्ट और सेकंड क्लास कहां पर दी गई है? फाउंडेशन में। थर्ड फोर्थ फिफ्थ कहां दी गई है? प्रीपरेटरी में। तो फाउंडेशन और प्रीपरेटरी ये दोनों ही प्राइमरी क्लास में आते हैं। क्लियर है? ओके। अब आप कहोगे दोनों को अलग अलग दे दिया और दोनों एक साथ में नहीं आया, तो आएगा बेटा, ऐसे कुछ भी थोड़ी ना बना देगा वो। और जो ECCE है ये सिर्फ फाउंडेशन में होता है। चलो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं।
चलो, अब जो हमारा बाल वाटिका का कॉन्सेप्ट आया, इस बाल वाटिका के कॉन्सेप्ट को केंद्रीय विद्यालय ने अपनाया। केंद्रीय विद्यालय ने कैसे अपनाया? केंद्रीय विद्यालय ने यह कहा कि हमारे जो स्कूल हैं वो बच्चों को फर्स्ट क्लास से लेकर के 12th class तक एजुकेट कर रहे थे, लेकिन जो नई शिक्षा नीति 2020 में आई ना, उसमें ECCE पर जो फोकस किया गया है वो बहुत जरूरी है, बहुत सही है, और हम भी अपने स्कूल्स जो हैं वहां पर बच्चों को अर्ली चाइल्डहुड केयर और एजुकेशन दोनों देने का काम करेंगे। और यहां पर यह कहा गया कि 6 वर्ष की उम्र से पहले के जितने भी बच्चे हैं, और शुरुआत कहां से, 3 साल से, तो 3 साल से लेके 6 साल तक के जितने भी बच्चे होंगे वो सभी बच्चे हमारे इस बाल वाटिका के कॉन्सेप्ट के तहत शिक्षा प्राप्त करेंगे। अगली बात, अभी जो है सराज गोलू मोलू लग रहे हो, अरे वाह। अब देखो, यह अभी एक ट्रायल बेस है, अभी ट्रायल बेस पे शुरू किया गया है। आगे बढ़ते हैं, पायलट प्रोजेक्ट हम लोग इसे कहते हैं, आप सभी याद रखिएगा। इसका मतलब यह नहीं है कि आगे चल के इसको वो खत्म कर देंगे, लागू करेंगे। हाँ भी वो देख रहे हैं कि ये कामयाब होता है नहीं होता है, लेकिन आप लोगों को बता दूं आने वाले समय में इसकी भी बड़ी वैकेंसी आनी है, इसको केवीएस चालू रखेगा। सरकार की कोई भी नीति जब पायलट प्रोजेक्ट पे आती है ना, वो आगे चल के लागू उनको करनी पड़ जाती है, बीच में छोड़ नहीं सकते हैं, डिमांड बढ़ती है उसकी। अब इसकी शुरुआत उन्होंने कब की थी? कुछ दिन पहले इसका नोटिफिकेशन जारी किया गया था। कब? 28 अक्टूबर से 10 सितंबर 2022 तक। 28 अक्टूबर से 10 सितंबर 2022 तक। आप लोगों ने देखा भी होगा, इसको लेकर के YouTube के ऊपर बड़े बड़े वीडियोस बने थे, वैकेंसी वैकेंसी वैकेंसी, है ना, तरह तरह की बातें आई थी। चलो आगे बढ़ते हैं। केवीएस में बाल वाटिका नहीं आया ही क्यों? सर ये प्रोजेक्ट 2013 में आया, पर अभी केवीएस में बाल वाटिका नहीं आया ही क्यों? देखो 2013 में इसके ऊपर पॉलिसी बनी, लेकिन एनईपी 2020 में उस पर जोर दिया गया, जोर दिया गया तो सबके ऊपर दबाव, जोर आ गया तो सबको करना पड़ा। हमारी मम्मी भी तो बहुत बार ये कहती है श्रवणी हमें कि बेटा पढ़ लो, लेकिन हम लोग पढ़ते कहाँ हैं। और जब पापा बेटा पढ़ ले, इतना ही कहते हैं पापा, बिल्कुल आराम से, और उनके इतने भर कहने से ही हम लोग तुरंत अपनी किताब उठा करके पढ़ने लग जाते थे। याद आया? तो पापा का क्या था? दबाव ज्यादा। तो ये एनईपी 2020 जो है ना, इसमें दबाव ज्यादा आ गया है और सबको लागू करनी पड़ रही है चीजें। That's the reason.
आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों <laughs> वाले प्रश्न कभी कभी जब बंद करते हो थोड़े से ऊपर उठ जाओ, थोड़े से बड़े हो जाओ। चलो आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं, यहां पर आप सभी को पता होना चाहिए कि केंद्रीय विद्यालय जो है हमारे देश में वो 1252 है, लेकिन यह अभी शुरू किया गया कहां पर? सिर्फ 50 केंद्रीय विद्यालयों में शुरू किया गया है, उससे ज्यादा में नहीं किया है। और यहां पर कहा गया कि जो बाल वाटिका 1 है उसमें बच्चों का एडमिशन होगा जब वो 3 साल के होंगे, बाल वाटिका 2 में बच्चों का एडमिशन होगा जब वो 4 साल के होंगे, और बाल वाटिका 3 में बच्चों का एडमिशन होगा जब वो 5 साल के होंगे। तो इन तीनों क्लासेस को केवीएस ने नाम क्या दिया? बाल वाटिका के अपने कॉन्सेप्ट को बाल वाटिका 1, बाल वाटिका 2, बाल वाटिका 3। अब इनके साथ में लड़ोगे, इसको आंगनवाड़ी कहोगे, इसको वो कहोगे, इसको वो कहोगे, उनकी मर्जी, उन्होंने जो मनाया कर दिया। हाँ, ये आंगनवाड़ी कहलाएगी, ये प्री स्कूल कहलाएगी और ये एक्चुअल में बाल वाटिका कहलाएगी। अब हम लोगों को याद रखना है सभी को कि बाल वाटिका की जो कक्षा होंगी, आप सबको देखो कोई भी ड्रेस नहीं होगी, यहां पर बच्चों की कोई ड्रेस नहीं होगी। अपने स्कूल में जब वो आएंगे तो घर से एक अच्छी ड्रेस पहन करके वो आ सकते हैं, ठीक है। ये नहीं कुछ भी पहन करके आ जाएंगे। छोटा बच्चा जी हमारा तो कपड़े ही नहीं पहनता, हमारा तो ऐसा ही आता है, नहीं ऐसे नहीं है, प्रॉपर तरीके से, ठीक है। ये भारत देश है, यहाँ पर घटनाएं हो जाती हैं। चलिए, हमारा तो छोटा बच्चा है जी, हमारा तो लाल, हमारी तो लाली ऐसे ही रहते हैं, है? चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं। और एज आप सभी को याद रखनी होगी, इसको लेकर के मैंने अभी बताया भी था। बाल वाटिका 1 में बच्चा 3 साल से 4 साल के बीच में होना चाहिए, बाल वाटिका 2 में 4 से 5 के बीच, बाल वाटिका 3 में 5 से 6 के बीच में होना चाहिए। और ये हमारे देश में जो लागू हुआ है ये 50 स्कूलों में कहां कहां पर हुआ, केवीएस ने कहां पर किया, ये लिस्ट आपकी स्क्रीन पर है। ये वो 50 स्कूल हैं। अब आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट क्यों पढ़ना पड़ा है, है ना, वो भी आप लोग सुन लो। एक तो एनईपी 2020 में इसका जिक्र हो गया है, दूसरा केवीएस ने भी अपना बाल वाटिका शुरू कर दिया है, इसलिए आपके सिलेबस में ECCE का ये टॉपिक दे दिया गया है। अगर ये दो काम नहीं हुए होते तो आपके सिलेबस में आपको नहीं दिया जाता। तो अब आप लोगों को एक बात ये समझ लेनी चाहिए कि किस तरीके से आपके सिलेबस के अंदर चेंजेस होते जाते हैं। समझ में आ गया? चलो, तो अब पार्ट 1 हमने इसका पढ़ा है, नेक्स्ट क्लास में हम इसका पार्ट 2 पढ़ेंगे। बेसिक सा टॉपिक है, खुद से पढ़ने को लेकर के भी आप लोगों को इसके नोट्स मिलेंगे, उनको भी पढ़ना। लेकिन अब मेरी एक बात सुनो, अब आप एक मुझे बात बताओ, अगर मैं आप लोगों को ये कहूं मेरा जन्म कब हुआ, आपका जन्म कब हुआ, क्या इसके ऊपर आप लोगों का बहुत ज्यादा पढ़ाने की जरूरत है? नहीं, मैं तुरंत बता दूंगा। मुझे याद है मेरा जन्म कब हुआ, आपको याद है आपका जन्म कब हुआ। तो इस तरीके से कुछ पॉइंट ऐसे हैं कि भारत में ECCE का विकास कैसे हुआ, ठीक है, ये आपको पढ़ लेना है। इसी तरीके से वैश्विक स्तर पर ECCE का विकास, वर्ल्ड वाइड ECCE का विकास कैसे हुआ, है ना। जैसे कि ये सारे सम्मेलन हुए, इस सम्मेलन में ये वाला ईयर है, उसमें ये बात कही गई, सिंपल। इसके साथ साथ पायनियर और थिंकर कौन है जिनका कंट्रीब्यूशन है, ये इंपॉर्टेंट है। दोनों नाम पेपर में पूछे जाएंगे, याद रखना। जैक स्पैरो कह रहे हैं कि आपका जन्म कब हुआ, और बेटा मेरा जन्म हुआ था 28 फरवरी 1994 को, 28 फेब 1994। ऑलराइट, चलिए, तो ये दोनों नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपके पेपर में आएंगे, इनको भूलना मत। गीजू भाई बढ़ेका, मेरे प्यारे साथियों, गीजू भाई बढ़ेका कैसे काम करते थे, अब मैं आप लोगों को इनका तरीका बता देता हूं, आप लोगों को बड़ा मजा आएगा। गीजू भाई बढ़ेका जो है ना, वो दरअसल बच्चों को लेकर के बड़े खुश रहते थे। जैक स्पैरो कह रहे हैं don't lie sir. <laughs> बेटा देखो, ये क्लास का मुद्दा नहीं है। अब जो मेरा एक्चुअल बर्थडे है वो है 20 साल का था बेटा जब पढ़ाने लगा था, और आज 28 साल के, अभी 29 साल के होने वाले हैं। अप्रैल में मुझे पढ़ाते हुए 9 साल हो जाएंगे। अप्रैल में पढ़ाने लगा था मैं, इस अप्रैल में मुझे 9 साल होने वाले हैं पढ़ाते हुए। सीधा सिंपल सा है हिसाब किताब अपना। तो चलो हम लोग अपने टॉपिक पर आते हैं, ठीक है। तो बेटा जो गीजू भाई बढ़ेका है, उनका किस तरीके से क्या मानना था वो मैं आप लोगों को बताता हूं। गुजरात के वो रहने वाले थे। उनको एक ऐसी क्लास दी गई जिस क्लास में बच्चे बहुत ज्यादा शोर किया करते थे, बच्चे कभी चुप ही नहीं होते थे, बहुत ज्यादा शरारत किया करते थे। तो जो बच्चे थे ना, जब उनके पास गीजू भाई बढ़ेके पहुंचे तो वो बच्चे उसकी बात को मानने को तैयार नहीं हुए, बच्चे उसकी बात को मानने को तैयार नहीं हुए। तो उसने क्या किया, बच्चों की बातों को मानना शुरू कर दिया। आप कभी भी देख लेना, आप जब बच्चों की बातों को मानने लगते हो बड़े खुश हो जाते हैं और बच्चे आप पर विश्वास करने लगते हैं। उनको ऐसा लगने लगता है ये मेरी सारी बातें मानता है, ये तो मेरे ही जैसा है। तो गीजू भाई बढ़ेका बच्चों के साथ बच्चों जैसी ही हरकतें करने लगते। वो बच्चे जो करना चाहते वो उनके साथ वैसा ही करता। एक दिन गीजू भाई बढ़ेका क्लास में आया और आकर के कहने लगा, देखो मैं तुम्हारी सारी बातें मानता हूं, लेकिन सुनो, लेकिन सुनो, जैसे मैंने तुम्हारी सारी बातें मानी है, क्या ऐसे तुम भी आज मेरी कुछ बात मानोगे? फिर हम फिर से खेलेंगे। वो ऐसे एक्ट किया करते थे। बच्चों ने कहा हाँ आज हम आपकी बात मान लेते हैं। आप लोगों को जो ये मैं एक्ट करके दिखाता हूं ना, ये इसलिए जरूरी है बेटा, ये आपके सिलेबस का वो हिस्सा होते हैं जो आपके टीचिंग कोर्स के दौरान आपको सिखाए भी जाते हैं। लेकिन पता नहीं आपका कॉलेज कौन सा था, कहां पर था, सिखाया गया नहीं सिखाया गया। अभी आप लोगों का जो इंटरव्यू होगा ना, उसमें आपकी थिएट्रिकल स्किल्स भी चेक की जा सकती हैं कि आप किसी भी कॉन्सेप्ट को बच्चे के सामने प्रेजेंट कैसे कर रहे हैं। हाँ तो बच्चों निकालो, आज हम पढ़ने जा रहे हैं नंबर सिस्टम। चलो हेडिंग डालो अपनी कॉपी में। ये अगर आप इस तरीके से बात करेंगे ना, आपको तुरंत रिजेक्ट कर दिया जाएगा। आपका तरीका क्या है उस पर बहुत कुछ डिपेंड करता है। चलो, तो गीजू भाई बढ़ेका बच्चों के साथ बच्चे जैसे होकर उनको सिखाते थे, ये टीचर होता है। तो गीजू भाई बढ़ेका ने बाल मंदिर की स्थापना की और आपके पेपर में पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंग्लिश में भी बाल मंदिर ही लिख करके देगा। ऑलराइट, चलिए तो बेटा प्री स्कूल इन्होंने स्थापित किया था, जिसे इन्होंने बाल मंदिर कहा था। ताराबाई मोदक जो हैं उन्होंने भी भारत में प्री स्कूल खोला था, ठीक है। चलिए, तो आज की क्लास में जितने भी पॉइंट्स मैंने आपको समझाए हैं इनको याद जरूर कर लेना। मॉन्टेसरी ने भी प्री स्कूल पे काम किया, महात्मा गांधी, टैगोर, जाकिर हुसैन, ये भी प्री स्कूल को, है ना, प्रारंभिक वर्षों को महत्वपूर्ण माना करते थे। तो कल की क्लास में, नेक्स्ट क्लास में हम लोग मुलाकात करेंगे। इस पीडीएफ को डाउनलोड करके पढ़ लेना, इसके नोट्स पढ़ लेना। एनईपी 2020 में क्या कुछ कहा गया उसको हम डिटेल में अगली क्लास में पढ़ने जा रहे हैं, जहां से आपके पेपर में प्रश्न पूछे जाएंगे।
फेसबुक, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पे अजय सिंह खर्ब सर्च करोगे मैं मिल जाऊंगा। शिक्षा जगत से जुड़कर राष्ट्र निर्माण में सहयोग करने के लिए आप सबका प्रेमपूर्वक धन्यवाद। हो जाएगा आरशी बेटा, don't worry. एक बात बताना मुझे, जो पढ़ाता हूं समझ में आता है, अच्छा लगता है, पक्का? चलो तो।